15 अगस्त पर सबसे अच्छा भाषण कैसे दें? चलिए आपको बताते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको बोलना है, आदरणीय अतिथिगण, प्रधानाचार्य महोदय, शिक्षकगण और मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहले आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम सब यहाँ क्यों इकट्ठा हुए हैं, ये किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। ये वो दिन है जब हमारा देश अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद हुआ था। इस बार 15 अगस्त 2024 को हम लोग आज़ादी की 78वीं वर्षगांठ मना रहे हैं। आज से 77 साल पहले 15 अगस्त 1947 को भारत अंग्रेज़ी शासन की बेड़ियों से मुक्त होकर एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था। स्वतंत्रता दिवस हर साल 15 अगस्त को मनाया जाता है। यह विशेष दिन प्रत्येक भारतीय के दिल और दिमाग में देशभक्ति का उत्साह जगाता है। स्वतंत्रता दिवस हमें स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान की याद दिलाता है। इस दिन भारत के उन महान स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि दी जाती है, जिनके त्याग और बलिदान के चलते हमारे देश को अंग्रेज़ी हुकूमत से आज़ादी मिली थी। आज का दिन इनकी बहादुरी, वीरता और शौर्य को नमन करने का दिन है। देश के इन स्वतंत्रता सेनानियों ने आज़ादी को पाने के लिए अपना पूरा जीवन न्यौछावर कर दिया। देश को आज़ाद कराने में महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, मंगल पांडे, चंद्रशेखर आज़ाद, राजगुरु, सुखदेव, सरदार वल्लभ भाई पटेल, लाला लाजपत राय, जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक जैसे कई क्रांतिकारियों और स्वतंत्रता सेनानियों का अहम योगदान रहा है। भारत मां के इन सच्चे सपूतों के लंबे संघर्ष के कारण आज हमारा देश स्वतंत्र है। स्वतंत्रता दिवस के दिन देश के प्रधानमंत्री लाल किले पर तिरंगा फहराते हैं। 21 तोपों की सलामी दी जाती है और राष्ट्रीय गान होता है। प्रधानमंत्री लाल किले की प्राचीर से देश को संबोधित करते हैं और कई अहम घोषणाएँ करते हैं। इस दिन स्कूलों और कॉलेजों में बहुत सारे सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं और बच्चे बहुत ही प्रसन्न होते हैं। इस ऐतिहासिक अवसर पर हमें एकता, विविधता और प्रगति के उन मूल्यों को बनाए रखने के लिए शपथ लेनी चाहिए जिनके लिए हमारा देश जाना जाता है। हमें आज के दिन संविधान में लिखी बातों का पालन करने का संकल्प लेना चाहिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।